नमस्कार दोस्तों हम आपका स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमारी आने वाली नई नीज वीडियो देख कि चीन और पाकिस्तान जैसे देश आंख उठने की हिम्मत भी नहीं कर सकेंगे। पीम नरेंद्र मोधी और रूस के राश्ट्रपती व्लादमीर पुतिन के बीच S-400 डिफेंस सिस्टम को लेकर डील हुई है। और जल्द ही ये भारत के पास होगा। यहें डिफेंस सिस्टम एक 736 मिसाईलों को मार गिराने में सक्षम है। जिसके बाद पाकिस्तान और चीन को हमारे उपर आँख उठाने से पहले कई बार सोचना पड़ेगा। PM, मोदी और रूस के राष्ट्रपती व्लादिमीर पुतिन के बीच कई समझोते हुए जिन में सबसे एहम रहा S-400 डिफेंस सिस्टम। इस पर दोनों देशों के बीच डील पक्की हो गई है और जल्द ही ये भारत को मिल सकता है। इस डिफेंस सिस्टम की विशेशता की बात करे तो यहे एक 7-36 मिसाइलों को मार गिराने में सक्षम है। विश्शत और पर पाकिस्तान और चीन से हमले की स्थिती में भारत इस सिस्टम का बहतर इसले माल कर सकेगा। गौर तलब है कि पिछले साल गोव में हुए ब्रिक्स समिट के दौरान भारत और रूस के बीच 32,000 करोर से ज़्यादा की डिफेंस डील हुई थी। जिसके तहत रूस भारत को 5 S-400 अंटी मिसाइल डिफेंस सिस्टम और 200 कामूग के 226 T हेलिकॉप्टर देगा। इसके अलावा, 40 हेलिकॉप्टर भी रूस से खरीदे जाएंगे। S-400 एक विमान भेदी मिसाइल है, जो रूस की नई वायू रक्षा मिसाइल प्रनाली का हिस्सा है। S-400 को साल 2007 में रूसी सेना में शामिल किया गया था। इस डिफेंस सिस्टम से दुश्मन के विमानों, फ्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों तथा जमीनी ठिकानों को निशाना बनाया जा सकता है। S-400,400 किलोमीटर तक मार कर सकती हैं। इस डिफेंस सिस्टम से एक साथ तीन मिसाइले दागी जा सकती हैं। S-400,000 से मिसाइल और ड्रोन तक की की मौजूद्गी का पता लगा कर किसी भी हवाई हमले को आसानी से नाकाम किया जा सकता है। यह डिफेंस सिस्टम भारत को पाकिस्तान और चीन की नुक्लिया पावर्ट बैलिस्टिक मिसाइलों से कवच की तरह काम करेगा। यदि दोस्तों आपको हमारे दुवारा बताई गई जानकारी पसंद आई हो यह इस वीडियो को जायदा से जायदा शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे दोस्तों मिलते हैं नई वीडियो में तब तक जुड़े रहे हमारे साथ।